अरे अमित, ये क्या कर रहे हो? अरे क्या कर रहे हो तुम? छोड़ो साहब को। बहुत बढ़िया अमित, बहुत बढ़िया, ये सही किया तुमने, ये तुमने बहुत अच्छा किया। सांप को चेक करो, ये मर गया कि नहीं, अभी भी जिंदा तो नहीं है कहीं?
ये मालकिन, आपने जो बोला था ना वो काम हो गया, साहब जी मर चुके। पर आप एक बात बताइए, आपने साहब जी के साथ ऐसा क्यों किया?
मैंने साहब जी के साथ ऐसा क्यों किया, इससे तुम्हें क्या मतलब है? तुम्हें जो मैंने काम बोला है बस वो कह रही हूँ। सांप को चेक करो, ये मर गया या नहीं। मुझे ये आदमी मरा हुआ ही चाहिए बस।
हाँ मालकिन, साहब जी तो मर चुके।
ये सही हुआ।
पर पर मालकिन, आपने बोला था कि अगर काम हो जाएगा ना तो तेरे को ना एक लाख रुपए दे दूंगे। आप लाइए, मेरा तो काम हो गया।
एक लाख रुपए? एक लाख रुपए किस बात के अमित?
अरे आपने तो बोला था कि तू अगर साहब जी को मार देगा तो तेरे को एक लाख रुपए इनाम दूंगी, और आप अप, अपनी बात से पीछे हट रहे हो।
सुन मेरी बात, अगर मैं अपने आदमी को मरवा सकती हूँ तो तू क्या चीज है? तुझे अगर अपनी भलाई चाहिए तो मेरी बात सुन ले कान खोल कर। इसकी जो लाश है ना, उसको भी तुम्हें ठिकाने लगाना पड़ेगा। और अगर तुमने ना नुकुर करी तो सुनो, अभी मैं पुलिस को कॉल करके बोल दूंगी कि मेरे हस्बैंड को मारने वाला सिर्फ ये और ये आदमी है। और तू मुझे कम मत समझ, मैंने तेरी वीडियो बना ली है, मुझे पागल बनाने की जरूरत नहीं है। जितना कह रही हूँ ना उतना काम कर दे और जल्दी से।
अरे तो मालकिन, आ, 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 मैंने मारा है तो ठिकाना तो अब मैं ही लगाऊंगा ना, मुझे को क्यों फंसा रही हो? आपने जो बोला था वो तो कर दो।
अगर अपनी भलाई चाहता है तो जितना कह रही हूँ उतना काम कर दे, नहीं तो मुझे दो मिनट नहीं लगेंगे तुझे भी ठिकाने लगाने के लिए। जब मैं अपने पति को लगा सकती हूँ तो तुझे भी। समझ में आ रही है तुझको?
हाँ मालकिन, मैं तो यहाँ से चला जाऊंगा, पर आप मेरे को ये बताइए कि आपने साहब जी को मरवाया क्यों?
साहब जी को क्यों मरवाया, तुझे उससे क्या मतलब है?
अरे मालकिन बता दीजिए ना, बहुत अच्छे इंसान थे और बहुत ईमानदार आदमी थे, आज तक वो किसी की बुराई नहीं करते थे, पर आपने ऐसा क्यों किया इनके साथ?
अगर तू सुनना ही चाहता है तो सुन, मैं ना तेरे साहब से कोई प्यार व्यार नहीं करती थी, मुझे कोई शौक नहीं है उनके साथ रहने का या उनकी पत्नी बन के रहने का। मैं तो किसी और से प्यार करती हूँ। और वैसे भी ना मेरे माँ बाप ने ना इस आदमी के साथ मेरी ना जबरदस्ती शादी करवाई थी और मैं इससे बस छुटकारा चाहती थी और अब मुझे इससे छुटकारा मिल गया। अब तू सुन, इस लाश को ठिकाने लगा दे और यहाँ से निकलता बन।
अब निकलोगी तो तुम यहां से।
तुम तुम रविंद्र ज़िंदा हो?
हाँ मैं ज़िंदा हूँ, पर अफसोस तुमने जो प्लान बनाया था ना वो सक्सेस नहीं हुआ, क्योंकि अमित ने ना मुझे पहले ही सब कुछ बता दिया था कि तुम मुझे मारने की कोशिश कर रही हो। अमित ने सिर्फ़ मारने का ढोंग किया था और देखो तुम्हारी सच्चाई भी सामने आ गई है कि तुम मुझसे कोई प्यार नहीं करती थी, सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी दौलत पर कब्जा करना चाहती थी मुझे मारकर, है ना?
तो मैं क्या करती रविंद्र? मुझे तुम्हारे साथ घुटन होती थी रहने में। मेरे को ये घर ना खाने को दौड़ता है। मुझे अपने माँ बाप की बोझ को ढोकर रखना पड़ रहा है। मुझे शादी से छुटकारा चाहिए था, इसलिए मैं बस तुम्हारे को मारना चाहती थी।
अरे अगर तुम्हें शादी से छुटकारा चाहिए था तो तुम मुझसे आकर बोल देती ना कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, तो मैं तुमसे डाइवोर्स ले लेता, पर तुमने ना मुझे मारने की कोशिश की है, तुमने एक अपराध किया है, इसलिए ना मैं तुम्हें जेल भिजवा कर रहूँगा, क्योंकि तुमने मुझे मारने की कोशिश की है। याद रखो, अब तुम जेल तो जाकर रहोगी।
पर जेल जेल क्यों? मुझे माफ़ कर दो ना तुम।
माफ कर दो। अरे शर्म आनी चाहिए तुम्हें, एक अपने पति होने के बावजूद भी किसी और से चक्कर चला रही हो। अगर तुम्हें उसी के साथ रहना था ना तो उसी से शादी कर लेती। अरे अगर तुम मुझसे एक बार भी बोलती ना कि मैं किसी और से प्यार करती हूँ, मैं उसके साथ रहना चाहती हूँ, तो मैं ना तुम्हें खुशी खुशी उसके पास जाने देता, पर तुमने ना मुझे मारने की कोशिश की है, इसलिए मैं तुम्हें ऐसे तो जाने नहीं दूंगा। मैं तुम्हें सीधे ले जाऊंगा थाने और वहां पर तुम्हारे खिलाफ एफआईआर लिखाऊंगा और तुम जाओगी फिर सीधे जेल।
मुझे माफ़ कर दो रविंद्र।
बस दो अपनी बकवास। माफ करो, अगर मैं मर जाता तो मेरे माँ बाप का क्या होता? तुमने तो अपने आशिक के साथ रहना था ना, अब रहना साथ में वो भी जाएगा जेल और तुम भी। अब चलो मेरे साथ, निकलो।